अखिल भात के विद्यार्थी परिशत जम्मू विश्व देले इकाई का बर्तमान एदेख्शू सुनूल सीम। जैसे कि आज एक इतिहासी फैसला और आया है एब्लोकेशन 370 को लेकर हम जानते हैं कि 5 अगस्त 2019 को सांसद में बर्तमान सरकार ने 370 को हटाने के लिए बिल पेश किया गया था और अंत में वो हटाया गया लेकर जमू कश्मीर के अंदर कुछ लोग जो पावर को लेकर अपने आप में बड़े ही घर्ब और गृबू को कुछले का काम करते थे वो इस फैसले को लेकर सरकार के इस फैसले से सहमत नहीं थे उन्होंने सुप्रिम कोर्ट में जाजकाफ ताइर की थी कि 370 जो हटाया गया है वो हमारे हित्मी नहीं है और गलत तरिके से हटाया गया है लेकिन आज जो मानिया सुप्रीम कोर की जो डिसीजन आया है अब्रोगेशन 370 को लेकर वो आया है कि जो फैसला कोवर्मेंट ने लिया है वो सही है जब हो थी हमारे लिए और विद्यार्थी परिशद के हरे करे करते के लिए स्वागत का विश्या है क्योंकि विद्यार्थी परिशद ने जब 370 भारतिया समिधान में एड़ किया गया था तब से ही हम लोग इसका विरोध करते रहे जम्मू कश्मीर के हित के लिए जम्मू कश्मीर के समाज के लिए जम्मू कश्मीर के हर एक नागरी के लिए कहीं न कहीं 370 एक काला कनून बन चुका था जिसके आहट में ऐसे बिरोधी तत्व और गॉर्मेंट में बैठे हुए सरकार में पावरफुल लोग गृपों को कुछले का काम करते थे हम देखते हैं कि बालमी की समाच को 70 साल तक कोई अधिकार नहीं मिला एस टी लोगों को फारेस अधिकार नहीं मिला लेकन 30 सेबटी हटने के बाल उन लोगों को विस हुलियत मिल रही है यह बहुत बड़ा एक हमारे लिए हर शोरूलास का हर एक बिद्यार्थी परिशत कारे करता के लिए है इसके लिए हम इसका स्वागत जमुम बिश्व देल्या करता है